Hello friends, welcome to Studybuzz. जैसे कि मैं पता है IIFT का नोटिफिकेशन आउट हो चुका है एंड IIFT का जो आपका एग्जाम है वो 18 दिसंबर को है। भाई IIFT भी आपका MBA का इंपॉर्टेंट एंट्रेंस एग्जाम है, क्योंकि इसके थ्रू आप Indian Institute of Foreign Trade में एडमिशन ले सकते हो, जिसमें भाई ईयर ऑन ईयर काफी अच्छी प्लेसमेंट यहाँ पे हो रही है। लेकिन IIFT का जो एग्जाम है वो थोड़ा सा डिफरेंट होता है, क्योंकि एक ऐसा एग्जाम है जहां पे सेक्शनल कट ऑफ भी होती है, ओवरऑल कट ऑफ भी होती है। तो इस वीडियो में मैं आपको सारे के सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, पूरा का पूरा day by day study planner क्या होना चाहिए भाई 60 डेज के लिए एंड क्या Cutoffs रहती है जो आपको टारगेट करनी है इस पर्टिकुलर एग्जाम को क्रैक करने के लिए। So my name is Saurabh Kothari, let's start. तो सबसे पहले भाई इंपॉर्टेंट डेट्स देख लो। जो आपकी एग्जामिनेशन डेट है वो है 18 दिसंबर को, और अगर आप फॉर्म फिल करना चाहते हो तो भाई थर्टी सितंबर से फोर्टीन नवंबर तक आप फॉर्म फिल कर सकते हो। मतलब अप्रोक्सीमेट आपके पास काफी अच्छी विंडो है, इसमें अपने फॉर्म को फिल करके आप भाई अपने सबमिशन कर दो ताकि इस एग्जाम के लिए आप एलिजिबल हो जाओ। भाई आपका जो एग्जाम का टाइमिंग है वो मॉर्निंग में टेन ए एम से ट्वेल्व नून तक है, मतलब टू आवर्स का आपका पूरा का पूरा एग्जाम रहने वाला है। फॉर्म अगर आपको फिल करना है तो भाई वेबसाइट आपको गिवन है N T A dot A C dot in पे जा सकते हो, अदरवाइज आप I F T dot A C dot in पे जाके भी फॉर्म फिल कर सकते हो। अब बात आती है भाई ये एक इंपॉर्टेंट एग्जाम क्यों है, क्योंकि अगर आप इसकी प्लेसमेंट देखोगे तो लास्ट ईयर की प्लेसमेंट बहुत अमेजिंग रही है। भाई लास्ट ईयर जो एवरेज पैकेज रहा है वो रहा है 25.16 का, which is very good. And अगर आप मीडियम देखोगे 24 लाख का एवरेज पैकेज रहा है। जो टॉप 25% बच्चे हैं उनकी प्लेसमेंट थी 34.3 एंड अगर आप टॉप 10% बच्चों में आते हो तो 41.8 लाख का एवरेज पैकेज था। 50% ऑफ द बैच, मतलब हाफ बैच जो था उसका जो एवरेज पैकेज था वो 29.7 लाख पे गया, ठीक है। और काफी सारी कंपनीज आ रही है, consulting, finance, sales, marketing, general and management strategy, IT and analytics, product management, trade and operation. तो हर एक टाइप की कंपनीज यहाँ पे आ रही है जिसके थ्रू आप एक अच्छा करियर अपना स्टार्ट कर सकते हो। अब जो एग्जाम का पैटर्न है वो जैसे कि मैंने आपको बताया टू आवर्स का रहने वाला है। चार सब्जेक्ट्स आपके सामने रहेंगे, quant, reading comprehension, verbal ability, data interpretation, logical reasoning and general awareness. भाई यहाँ पे आपके चार सेक्शंस रहते हैं एंड अदर एग्जाम से थोड़ा सा डिफरेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि यहाँ पे आपको एक तो सेक्शन भी क्लियर करनी है, उसके अलावा जो इनका Verbal सेक्शन होता है वो थोड़ा डिफरेंट होता है, LRDI थोड़ा डिफरेंट होता है, जीके का यहाँ पे एडिशन हो जाता है। तो ये सारी चीजों को ध्यान रखते हुए आपको इस एग्जाम को अटेम्प्ट करना होता है। तो इस तरह का कुछ मेजर आपका एग्जाम पैटर्न रहता है जहां पे इंग्लिश के 35 क्वेश्चन, LRDI के 30 क्वेश्चन, Quants के 25 एंड जनरल नॉलेज के 20 क्वेश्चन, 110 क्वेश्चन आपके सामने अप्रोक्सीमेट आएंगे एंड 300 आपके मैक्सिमम मार्क्स यहाँ पे रहने वाले हैं, ठीक है। अब अगर मैं बात करूं कि Cutoffs क्या रहती है, तो Cutoffs अगर मैं लास्ट ईयर की आपसे बात करूं तो भाई IIFT के जो स्कोर की वेटेज थी वो 73% वेटेज थी, और उसके अलावा आपका 10 12 थोड़ा बहुत एंड जेंडर डाइवर्सिटी एड ऑन होके 100 में से आपके मार्क्स बनते हैं। 100 में से 43.5 पे आपका जो था वो कॉल आ गया था IIFT से, जो मेन कैंपस इनके हैं वहां पे आपका इंटरव्यू कॉल बन गया था। अगर आप ईडब्ल्यूएस कैटेगरी हो तो 36 mark, SC ST PWD category है तो 15 मार्क्स थे, ठीक है। अब यहाँ पे बच्चों को ये कंफ्यूजन रहता है सर ये एग्जाम इसलिए डिफिकल्ट हो जाता है क्यों, क्योंकि यहाँ पे सेक्शन कट ऑफ है। बट अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखोगे तो थोड़ा सा इसको डीकोड करो, भाई 30 मार्क्स का आपका जनरल अवेयरनेस का सेक्शन था, बट आपका जो सेक्शन कट ऑफ है वो सिर्फ 5.5 मार्क्स है।
सिमिलरली अगर आप Verbal देखोगे तो 105 में से सिर्फ आपको 19 marks, data interpretation logical reasoning में 19 में से 13 मार्क्स एंड Quants में 75 में से 8 मार्क्स। तो सेक्शन कट ऑफ बहुत कम है, अगर आप 3-4 क्वेश्चन भी कर दोगे तो भी भाई आप ये सेक्शन कट ऑफ आराम से क्रॉस कर सकते हो। तो इस एग्जाम को करने के लिए आपको जो स्ट्रेटजी होनी चाहिए वो बहुत सिंपल है भाई। आपको क्या करना है, जो आपका स्ट्रॉन्ग एरियाज हैं वहां पे आपको अपना मैक्सिमम टाइम लगाना है एंड वहां से अपने स्कोर को मैक्सिमाइज कर लेना है। एंड जो आपके बाकी सेक्शन है वहां पे आपको फोकस करना है कि भाई आप इतने क्वेश्चंस कर दो कि आपकी सेक्शनल कट ऑफ क्लियर हो जाए। तो भाई यही एक इस एग्जाम को क्रैक करने का सीक्रेट है कि भाई जो स्ट्रॉन्ग एरिया है वहां पे मैक्सिमम करो अपने स्कोर को, क्योंकि टाइम लिमिट नहीं होता है, आप किसी भी सेक्शन में कितना भी टाइम लगा सकते हो। तो आपका प्लानिंग यहाँ पे बहुत स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, प्रिपरेशन स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, आपने काफी सारे मॉक्स लगा रखे हो ताकि आपको ये आइडिया हो आपका कौन सा स्ट्रॉन्ग एरिया कौन सा आपका वीक एरिया है। अगर आपका प्लानिंग सही है, अगर आपने पेपर को सही तरीके से किया, तो हर साल हमारे यहाँ से बहुत सारे बच्चे IIFT में जाते हैं एंड आप भी यहाँ पे जा सकते हो। आप देख सकते हो शिल्पी सिन्हा भाई, इन्होंने भाई इस एग्जाम को क्रैक किया, मुस्कान, then Pujita, Shreyas, इनकी IIFT कॉल थी। उसके बाद अगर आप देखोगे प्रांशु, युगल भारद्वाज, अजितेश, अक्षय, सौरभ सर्केल, तो काफी सारे ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने भाई IIFT यहाँ पे क्रैक किया है हमारे यहाँ से प्रिपेयर करके। तो अगर आप भी प्रिपरेशन करना चाहते हो तो भाई सबसे पहले इस पूरे एग्जाम की अप्रोच समझो। जैसे कि मैंने कहा आपके सामने चार सेक्शन, एक तो Verbal का सेक्शन हो गया, आपके सामने LRDI का सेक्शन है, आपके सामने जीके का सेक्शन है, आपके सामने Quants का सेक्शन है, ठीक है। अब हमें यहाँ पे क्या क्या चीजें ध्यान रखनी है। सबसे पहला भाई आपके फाउंडेशन तो स्ट्रांग होने ही चाहिए, क्योंकि भाई यहाँ पे आपके कॉन्सेप्ट टेस्ट होते हैं। भाई अगर आप Verbal भी उठा के देखोगे वहां पे वो ग्रामर के क्वेश्चन भी देता है, वोकैबुलरी भी देता है, आरसीज भी देता है, तो फाउंडेशन हर एक टॉपिक का स्ट्रांग होना चाहिए। नंबर टू भाई यहाँ पे आपकी प्रैक्टिस भी अच्छी होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि भाई यहाँ पे अगर आप देखोगे तो टू आवर्स में आपको 110 क्वेश्चंस करने हैं, तो आपको यहाँ पे स्पीड भी चाहिए, उसके साथ आपको एक्यूरेसी भी चाहिए होती है। साथ में ना एक इंपॉर्टेंट चीज का ध्यान रखना, प्रीवियस ईयर पेपर, भाई IIFT में स्पेसिफिकली प्रीवियस ईयर पेपर जरूर कर लेना। क्यों? क्योंकि काफी बार देखा गया है कि IIFT में क्वेश्चंस रिपीट होते हैं, सिमिलर टाइप ऑफ क्वेश्चंस आपको देखने को मिल जाते हैं। तो अगर आपने प्रीवियस ईयर पेपर करे हुए हैं तो काफी ज्यादा आपका कॉन्फिडेंस हाई रहेगा। एंड जो आपको लास्ट स्टेप करना है वो है फुल लेंथ मॉक्स आपको काफी सारे लगाने हैं, एंड क्योंकि उससे आपको ये पता चलेगा कौन सी स्ट्रेटजी बनानी है। क्योंकि यार देखो टू आवर्स में टाइम किस तरह से एलोकेट करना है आपको, आप कौन से सेक्शन में कितना टाइम लगाना चाहते हो वो आपको तभी पता चलेगा जब आप मल्टीपल मॉक्स यहाँ पे लगाने वाले हो। देखो पेपर का जो लेवल रहता है वो मॉडरेट लेवल का एग्जाम रहता है, मतलब आपको जो क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है वो आपको मॉडरेट लेवल तक की करनी है। थोड़े बहुत क्वेश्चंस आप यहाँ पे एडवांस के भी देख सकते हो, बट मोर और लेस ओवरऑल अगर हम एग्जाम का स्ट्रक्चर बात करें तो वो मॉडरेट लेवल पे आपका रहता है, ठीक है। अब आपको पढ़ाई करनी कैसे, तो आपको एक पूरा टाइम टेबल देने वाला हूं। उस टाइम टेबल में आप खुद पढ़ना चाहते हो खुद भी पढ़ सकते हो, अदरवाइज हमारा IIFT का स्पेसिफिक crash course भी स्टार्ट हो रहा है एटीन्थ अक्टूबर से। तो एटीन्थ अक्टूबर से बैच स्टार्ट हो रहा है एटीन दिसंबर, मतलब आपको पूरे पूरे सिक्सटी डेज मिल जाएंगे तैयारी करने के लिए, which is more than enough time. भाई इस एग्जाम के लिए आपके पास काफी टाइम होगा। हम जनरली जो अपने कोर्सेज निकालते थे पहले वन मंथ के निकालते थे, लेकिन स्टूडेंट्स की रिक्वायरमेंट थी सर थोड़ा ज्यादा टाइम दे दो ताकि रिवीजन वगैरह भी हो जाए, तो वो चीज हमने इस साल कर दी है। तो भाई आपके लिए जो कोर्स है इसमें आपको वन ट्वेंटी आवर्स के वीडियो लेक्चर्स मिल जाएंगे, क्वांट, LRDI, Verbal, GK, पूरा सेक्शन आपका बेसिक से एडवांस लेवल तक होगा।
एक एक टॉपिक जो IIFT में पूछा जाएगा वो कवर होगा। इसके साथ हम आपको ई बुक्स प्रोवाइड करेंगे। भाई ई बुक्स में क्या होगा, काफी सारे डिफरेंट टाइप ऑफ क्वेश्चंस होंगे, जो भी आप वीडियो देख रहे हो उसकी प्रैक्टिस आप वहां पे जाके कर लोगे तो आपका कॉन्फिडेंस भी गेन हो जाएगा एंड वेराइटी ऑफ क्वेश्चन भी कवर हो जाएंगे। सेवन आपको IIFT के फुल लेंथ मॉक्स मिलेंगे विद लेटेस्ट पैटर्न, जिस टाइप के क्वेश्चन आप इस साल देख सकते हो, किस तरह से अपनी स्ट्रेटजी बनानी है वो इन मॉक्स में आपको इवैल्यूएट करना है। साथ में एट आपको मैं प्रीवियस ईयर पेपर भी प्रोवाइड करूंगा, क्योंकि जैसे कि मैंने आपको बताया IIFT में प्रीवियस ईयर के कुछ क्वेश्चंस भी रिपीट हो जाते हैं, सिमिलर टाइप के क्वेश्चन रहते हैं, तो इससे आपको काफी ज्यादा हेल्प मिलेगी। तो पूरा का पूरा IIFT डेडिकेटेड ये कोर्स है and day by day study plan आपको मिल जाएगा, जिससे आपकी पूरी प्रिपरेशन एक बहुत ही स्ट्रक्चर्ड तरीके से हो जाएगी। टोटल जो इस कोर्स का फीस है that is thirty six hundred rupees, जिसमें videos, e books, mocks, previous year सब कुछ आपका इंक्लूडेड है। तो ये जो कोर्स है इसका प्लानर इस तरह का कुछ आपको मिलेगा, जहां पे आप डे वन पे अपना सबसे पहले डायग्नोसिस मॉक दोगे ताकि आपको ये पता चले आप कितना स्कोर कर रहे हो। भाई आपका जो गोल होना चाहिए वो होना चाहिए मुझे फिफ्टी परसेंट पेपर क्लियर करके आना है, इतना अगर आपने स्कोर कर लिया तो कंफर्टेबली आपकी IIFT क्रैक हो जाएगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पे भाई पहले मॉक देना है, देखना क्या स्कोर है, कहाँ पे पहुंचना है। देन भाई यहाँ पे आपको डे वन पे रूट वर्ड्स का वीडियो लेक्चर देखना है, इधर Quants में टाइम एंड वर्क देखना है, इधर Static GK में इकोनॉमी का लेक्चर वन और टू देखना है, करेंसी एंड पॉलिसीज का। उसके बाद यहाँ पे आप अल्फाबेट टेस्ट का वीडियो लेक्चर देखोगे LRDI में, इधर आप जनवरी का Current Affairs देखोगे, इधर आपका Static GK चलेगा। फिर आपका Quants में यहाँ पे पाइप्स एंड सिस्टम, इधर आप वोकैबुलरी वाला वीडियो लेक्चर देखोगे, इधर आप इकोनॉमी में कैपिटल मार्केट और रेगुलेटरी बॉडीज का लेक्चर करोगे। तो इस तरह से फिर आपका भाई यहाँ पे आरसी का कॉन्सेप्ट वीडियो देखोगे, इधर सीरीज है, एवरेजेस है। तो एक बहुत ही स्ट्रक्चर्ड तरीके से डेली लेवल पे आपको अराउंड टू आवर्स के वीडियो लेक्चर्स देखने हैं। जो भी हमारे वीडियो लेक्चर्स होते हैं वो सेपरेटली रिकॉर्ड होते हैं ताकि भाई आपका जो लर्निंग एक्सपीरियंस है वो बेस्ट टू बेस्ट रहे। तो टू आवर्स का जब आप ये वीडियो लेक्चर देखोगे तो आपकी बिल्कुल कंप्लीट क्लैरिटी हो जाएगी किस तरह से आपको एक एक टॉपिक समझाया जा रहा है, और हर एक टॉपिक बिल्कुल बेसिक लेवल से होगा, आपको कॉन्सेप्ट से सिखाया जाएगा और एडवांस लेवल तक के क्वेश्चन जो आप IIFT में एक्सपेक्ट कर सकते हो वहां तक आपको प्रैक्टिस वीडियो में करा दी जाएगी। उसके बाद अगर आपको एडिशनल प्रैक्टिस करनी है तो जैसे कि मैंने आपको बताया आप ई बुक्स जाओगे और ई बुक्स में वहां पे प्रैक्टिस करोगे, ठीक है। देन आप यहाँ पे डायरेक्शंस का वीडियो लेक्चर देखोगे, इधर आप हिस्ट्री का सेक्शन स्टार्ट कर दोगे, इधर आपको परसेंटेजेस करना है, फिर फरवरी के Current Affairs, फिर हिस्ट्री के जो अलग लेक्चर्स हैं, नेक्स्ट लेक्चर प्रोटो हिस्ट्री वो देखोगे, इधर आप वोकैब मास्टर का वीडियो लेक्चर देखोगे, इधर कोडिंग डिकोडिंग, देन फिर यहाँ पे हिस्ट्री का लेक्चर नंबर थ्री रिलीजन्स आप देखोगे, फिर इधर प्रॉफिट एंड लॉस, फिर मार्च की Current Affairs. तो आप देख पा रहे हो Verbal एबिलिटी भी आपका कवर हो रहा है, LRDI भी हो रहा है, Quant भी हो रहा है, Current Affairs भी हो रहा है और Static GK भी हो रहा है। साथ में आपको भाई यहाँ पे मॉक्स देना है, IIFT का ट्वेंटी नाइनटीन का पेपर आप यहाँ पे सॉल्व करोगे। देन भाई आपको इसी तरह से आप यहाँ पे देखो आपका पूरा आरसी है, वोकैबुलरी है, ग्रामर है, क्योंकि भाई IIFT में हर एक टाइप के क्वेश्चन आते हैं, आरसीज भी आते हैं, वोकैबुलरी बेस्ड क्वेश्चन भी होते हैं, ग्रामर बेस्ड क्वेश्चन भी होते हैं, एलआर में भी आप देखोगे बेसिक एलआर भी होता है, फिर कुछ क्वेश्चंस आपको अरेंजमेंट्स के मिल जाते हैं। तो सारे के सारे टॉपिक्स हम यहाँ पे कवर अप कर लेंगे। इधर Quants की बात करें तो भाई सिंपल एंड कंपाउंड इंटरेस्ट पूरा पूरा अरिथमेटिक खत्म हो जाएगा, फिर आपका यहाँ पे नंबर सिस्टम चलेगा, इधर आपके Current Affairs चल रहे हैं अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त, और इधर Static GK का हिस्ट्री खत्म होने के बाद वर्ल्ड हिस्ट्री, उसके बाद आप पॉलिटी यहाँ पे करोगे। साथ में आपके IIFT के मॉक्स यहाँ पे चल रहे होंगे। इसके बाद अगर हम बात करें तो ईडियम एंड फ्रेजेस, फिर आपके आरसीज के फर्दर लेक्चर, फिर ग्रामर की प्रैक्टिस हो रही है। इधर आपके एलआर के logical consistency arrangement, circular arrangement, DI, वो सारे टॉपिक्स होंगे। इधर नंबर सिस्टम खत्म होने के बाद आपका ज्योमेट्री चलेगा और इधर आपकी Current affairs चलती रहेगी। इधर Static GK में पॉलिटी फिनिश होने के बाद आप पूरा का पूरा यहाँ पे ज्योग्राफी सेक्शन कवर करने वाले। फिर अगर आप यहाँ पे देखोगे तो आपके पूरा का पूरा डिटेल तरीके से Verbal है, देन आपका डीआई पूरा पूरा चार्ट्स एंड डायग्राम्स, टेबल के जैसे क्वेश्चन आपको IIFT में देखने को मिलते हैं। इधर आपका पूरा एल्जेब्रा सेक्शन चलेगा। फिर यहाँ पे कुछ बिजनेस अवेयरनेस के लेक्चर्स होंगे, क्योंकि IIFT में आप देखोगे कुछ क्वेश्चंस आपको बिजनेस अवेयरनेस के भी मिल जाते हैं। फिर जहां पे आपका ज्योग्राफी खत्म हो जाएगा तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, पूरा Static GK आपका इन एंड आउट कंप्लीट हो जाएगा। फिर आपका यहाँ पे अप्रॉक्सीमेट 50 डेज में सिलेबस खत्म हो जाएगा। फिर हमारे पास जो लास्ट के डेज बचेंगे वहां पे हम जो हमारे फुल लेंथ मॉक्स है वो अपीयर करेंगे, mock 2, mock 3, mock 4, and then आपका पूरा का पूरा कंप्लीट सिलेबस यहाँ पे हो जाएगा। तो विद इन 60 डेज आपका पूरा का पूरा प्रिपरेशन बेसिक से एडवांस तक, और आप देख पा रहे हो एक एक टॉपिक आपका हो जाएगा। देन आपको यहाँ पे टाइम भी अभी लिमिटेड देना है, 2 से 3 आवर्स अगर आप डेली मेहनत कर रहे हो तो इस एग्जाम के लिए आप तैयार हो जाओगे। एडिशनल प्रैक्टिस आप करना चाहते हो तो ई बुक हो गए, टॉपिक टेस्ट हो गए, वहां से और ज्यादा आपका कॉन्फिडेंस गेन हो जाएगा। तो इस एग्जाम को क्रैक करना मुश्किल नहीं है, थोड़ा सा डिफरेंट एग्जाम है, इसीलिए इसकी प्रिपरेशन भी थोड़ी सी अलग है। आपको Static GK, Current GK, ये सब चीजें करनी पड़ेगी, ठीक है। तो कोर्स की मैंने डिटेल आपको बता दी है, वीडियो लेक्चर्स आपको मिल जाएंगे, इंटरेक्टिव ई बुक्स मिल जाएंगे, प्रैक्टिस के लिए टॉपिक वाइज टेस्ट मिल जाएंगे, अपनी स्पीड बिल्डिंग के लिए, and full length mocks along with previous year paper, तो कंप्लीट सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा। जिसके बाद आपको IIFT के लिए और कुछ नहीं करना। इतना करने के बाद you will be 100% confidence about your preparation. तो आई होप आपको ये प्लानर अच्छा लगा होगा। बाकी जो मैंने आपको डिटेल शेयर करी है वो भी आपको समझ में यहाँ पे आ गई होगी। तो भाई IIFT एग्जाम अगर आपका देने का प्लान है तो भाई ये सारे मेथड्स आप फॉलो कर लेना। मैंने इंपॉर्टेंट चीजें आपको बता दी हैं एंड जो जो चीजें मैंने आपको बताई प्रीवियस ईयर पेपर मॉक्स ये जरूर लगा लेना। क्यों? क्योंकि इसके बेसिस पे आप अपनी राइट स्ट्रेटजी IIFT के लिए बना पाओगे। So all the very best, thank you so much and take care. कुछ और डाउट है तो इस नंबर पे whatsapp कर देना, अदरवाइज वेबसाइट पे जाके आप डायरेक्टली एनरोल कर सकते हो। एटीन्थ ऑफ अक्टूबर से बैच स्टार्ट हो रहा है, जिससे आपकी पूरी की पूरी IIFT की प्रिपरेशन कंप्लीट हो जाएगी। So take care, good luck.